बिलासपुर शहर से 60 ग्राम पंचायत सिहडा के गाम सिहडा घाट में बीती रात एक दो मंजिला मकान अचानक गिर गया हालांकि इस हाथसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है लेकिन पूरा मकान तहस नहस हो गया है इस घटना में करीब 15 से 20 लाग का नुकसान बताया जा रहा है हैरानी इस बात की है कि ना कोई बारिश हुई ना कोई तुफान आया फिर भी इतना बड़ा मकान गिर गया परभावित परवार के सदस्य रकेश कुमार ने बताया कि बुद्वार रात को भोजन करने के बाद परिवार के सदस्य घर के बाहर बैठे हुए थे करीब साड़े दस बजे मकान गिर गया मकान गिरने से हुए धमाके की आवाज सुनकर आसपास के लोग मौके पर पहुंचे इस हादसे में मकान में रखा सामान मलवे के नीचे दब गया है इसमें फ्रेज, वाशिंग मशीन, वगीजर सही अन्य सामान शामिल है इसके अलावा मकान के बाहर एक स्कूटी खड़ी थी वे भी मलवे के नीचे दब कर पूरी तरह शतिग्रस्त हो गई है यही नहीं मकी पीसने का क्रेशर को भी काफी नुकसान पहुंचा है उधर घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंचे पंचायत परधान सुरोज कुमार ने परशाशन से मांग की है कि परभावित परिवार को उचित मुआबजा दिया जाए सुचना मिलते ही जिला परशद अध्यक्ष, मुसकान, पंचायत उपरधान रकेश कुमार, बीडिसी सदसे रीमा, वो बाड सदसे जमना देवी भी मौके पर पहुंचे पंचायत परधान द्वारा हाथ से की सुचना संबंदित पटवारी को दे दी गई है अउसे उपे इहां पे इनका बहुत बहुत ज्यादा नुक्षान हो चुका है तो मैं रात को सड़ी, 맛있어요, पंचायते, पंचायत, यहां स्तिकीछस थ्यारे मिलते जेकिक्षा हम जो है क्रीव साड़े बार एक बजे के क्रीव पहुंचेंगे तो आप जो है एक बार फिर से हमें कॉल कर लेना और हम साड़े 11 बार अब पहुंच आएंगे और जितनी हल्प होगी सासन की तरफ से तो हम उनकी करने की पुरण कोशिश करें मैं सासन से यही रिमांड करता कि जो भी इनका जानमाल का नुखसान हुआ है तो उनका खड़ा इनको मुआबजा मिले और इनकी हल्प की जाएंगे